मैं डीआरएक्स पुष्पेंद्र सिंह और आज आपको बताऊंगा थायराइड डिसीज़ के बारे में। थायराइड एक ग्रंथि है जो गले में बटरफ्लाई आकार की होती है। ये ग्रंथि कुछ हार्मोन का सीक्रेशन करती है जिसका नाम है T3 और T4, यानी ट्राई आयोडोथायरोनिन और थायरोक्सिन। जब इन हार्मोन का सीक्रेशन कम या ज़्यादा होने लगता है तब हम कहते हैं कि थायराइड की बीमारी हो गई है। इस वीडियो में मैं आपको थायराइड के बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी तो वीडियो पर बने रहिए। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा थायराइड क्यों होता है, यानी वे कौन-कौन से कारण हैं जिनकी वजह से थायराइड बीमारी हो जाती है। थायराइड कितने प्रकार का होता है, थायराइड डिसीज़ में बॉडी में कौन-कौन से सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, यानी हाइपोथायरॉयडिज्म में क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं और हाइपरथायरॉयडिज्म में कौन-कौन से सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। TSH, T3 और T4 क्या हैं, इनकी नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है। हाइपो और हाइपरथायरॉयड में डॉक्टर कौन-कौन सी allopathic मेडिसिन का यूज़ करते हैं, वे कौन-कौन से घरेलू नुस्खे हैं जो हाइपो और हाइपरथायरॉयड में लेने चाहिए। थायराइड डिसीज़ में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, यहाँ हम हाइपो और हाइपर दोनों की ही बात करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद मैं आशा करता हूँ कि आपको दूसरी वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगी। वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें। थायराइड एक ग्रंथि होती है जो हार्मोन का सीक्रेशन करती है। ये गले में प्रेजेंट होती है। इसका आकार तितली की तरह होता है। ये T3 यानी ट्राई आयोडोथायरोनिन और T4 यानी थायरोक्सिन हार्मोन का सीक्रेशन करती है। ये हार्मोन हमारी बॉडी के सिस्टम को नियंत्रित रखते हैं। हमारे मस्तिष्क में पिट्यूटरी ग्लैंड जो मटर के दाने के साइज की होती है, इसे मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। ये एक हार्मोन रिलीज़ करती है जिसका नाम है TSH यानी थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये हार्मोन थायराइड ग्रंथि को जाकर स्टिमुलेट करता है और बताता है कि तुझे इतनी मात्रा में T3 और T4 hormone release करना है। अगर इन हार्मोन का ही डिसबैलेंस हो जाए तो दो तरह की बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं, हाइपोथायरॉयडिज्म और हाइपरथायरॉयडिज्म। हाइपोथायरॉयडिज्म क्या होता है? हाइपो का मतलब होता है कम। जब थायराइड ग्रंथि T3 और T4 hormone का सीक्रेशन कम करती है, यानी T3 और T4 hormone ज़रूरत से कम निकलते हैं तो इसे हाइपोथायरॉयडिज्म कहते हैं, जबकि TSH hormone normal से ज़्यादा होता है।
Hypothyroidism के लक्षण होते हैं इसमें वजन का बढ़ना, मेटाबॉलिज्म का स्लो हो जाना, कब्ज का रहना, ड्राई स्किन रहना, बालों का टूटना या झड़ना, हर समय कमजोरी या थकावट का लगना, ठंड लगना, आवाज़ का भारी होना, मेमोरी का वीक होना, लेडीज़ में पीरियड का एबनॉर्मल होना, रात को नींद सही से ना आना। अगर इसमें से कोई भी लक्षण आपको दिखाई दे तो आप थायराइड प्रोफाइल टेस्ट करवा सकते हैं। अब बात करेंगे hyperthyroidism की। हाइपर मीन्स ज़्यादा। अगर थायराइड ग्लैंड T3 और T4 hormones का सीक्रेशन नॉर्मल से ज़्यादा कर रही है तो hyperthyroidism होता है, जबकि TSH हार्मोन की वैल्यू नॉर्मल से कम होती है। अब बात करेंगे hyperthyroidism के लक्षण के बारे में। इसमें वजन का घटना, गर्मी का ज़्यादा लगना, पसीना आना, घबराहट होना, आंखें चेहरे से अधिक बाहर की ओर दिखाई देना, लूज मोशन का होना, बेचैनी रहना, इंसोम्निया की प्रॉब्लम होना यानी नींद सही से ना आना। हाइपो और हाइपर दोनों में कुछ सिम्टम्स एक जैसे भी हो सकते हैं, इसलिए टेस्ट करवाने के बाद ही कंफर्म होगा। TSH, T3 और T4 ये मैंने आपको बता दिया, एक बार फिर बता देता हूँ। TSH यानी थायराइड स्टिमुलेटिंग hormones, ऐसा हार्मोन जो थायराइड ग्लैंड को जाकर स्टिमुलेट करे, इसे पिट्यूटरी ग्लैंड बनाती है। पिट्यूटरी ग्लैंड मस्तिष्क में प्रेजेंट होती है, ये मटर के दाने के आकार की होती है। T3 यानी ट्राई आयोडोथायरोनिन और T4 यानी थायरोक्सिन, ये T3 और T4 thyroid gland हमारी इसे रिलीज़ करती है इन हार्मोन को, और TSH pituitary gland बनाती है जो थायराइड को स्टिमुलेट करती है। TSH, T3 और T4 की नॉर्मल वैल्यू के बारे में बात करेंगे। TSH की नॉर्मल वैल्यू होती है 0.4 से 5 MU पर L। T3 की होती है 80 से 180 NG पर डेसीलीटर और T4 की होती है 4.6 से 12 UG पर डेसीलीटर। ये इनकी नॉर्मल वैल्यू है। थायराइड की प्रॉब्लम किन किन कारणों से हो जाती है? थायराइड की प्रॉब्लम काफ़ी सारे कारणों से हो सकती है, जैसे कि आयोडीन की कमी से। बट मुझे नहीं लगता कि इस समय आयोडीन की कमी से थायराइड की प्रॉब्लम हो रही हो, क्योंकि सभी नमक बनाने वाली कंपनी अपनी अपनी नमक में आयोडीन की मात्रा मिलाकर दे रही हैं। नेक्स्ट है लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर से भी थायराइड की प्रॉब्लम हो सकती है। ग्रेव्स डिसीज़ जिसके कारण hyperthyroidism होता है। हाशिमोटो हाशिमोटो डिसीज़, जिसके कारण hypothyroidism होता है, ये एक ऑटो इम्यून डिसीज़ है। ऑटो इम्यून डिसीज़ क्या होती है? जब हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी पावर हमारे ही खिलाफ काम करने लगे तो ये एंटीबॉडीज़ हमारे गले की थायराइड ग्रंथि पर हमला कर देती है, जिससे थायराइड ग्रंथि सही से काम नहीं कर पाती है और वे hormones का डिसबैलेंस कर देती है। विटामिन की डिफिशियंसी से भी थायराइड की प्रॉब्लम हो सकती है। लंबे समय से किसी बीमारी का होना भी थायराइड की प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि किसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन का होना। लेडीज़ में प्रेगनेंसी के समय भी थायराइड की प्रॉब्लम हो सकती है, जिसकी वजह से hormones डिसबैलेंस हो सकते हैं। अब बात करेंगे इसके इलाज के बारे में। डॉक्टर सबसे पहले ये पता करते हैं कि इसे किस प्रकार की थायराइड की प्रॉब्लम है, hypothyroidism है या फिर hyperthyroidism है। ज़्यादातर मेल और फीमेल को hypothyroidism की प्रॉब्लम होती है। इसमें T3 और T4 हार्मोन कम बनता है, इसलिए इन हार्मोन को पूरा करने की ही मेडिसिन दी जाती है, जिससे hormones बैलेंस रहे। hypothyroidism में थायरोक्सिन सोडियम की टैबलेट दी जाती है, जो थायरोनॉर्म और थायरोक्स के नाम से मार्केट में मिल जाती है। ये साढ़े बारह से एक सौ पचास तक आती है। डॉक्टर इसे पेशेंट की कंडीशन के अनुसार अलग-अलग डोज में डिसाइड करते हैं। अब है hyperthyroidism. इसमें thyroid gland over active work करती है, जिससे T3 और T4 hormones ज़्यादा निकलते हैं। इन hormones को बैलेंस करने के लिए डॉक्टर टैबलेट मैथिमेज, जिसमें मैथिमाजोल, टैबलेट थायरोकैब जिसमें कार्बिमाजोल और टैबलेट PTU जिसमें प्रोपाइल थायोयूरोसिल साल्ट प्रेजेंट होते हैं। अलग-अलग मेडिसिन पेशेंट्स की कंडीशन के अनुसार देते हैं और उनकी डोज डिसाइड करते हैं। मेरा अपना मानना यह है कि अगर किसी को थायराइड की ज़्यादा पुरानी दिक्कत नहीं है, थोड़े बहुत hormones डिसबैलेंस हो गए हैं, तो आप अपना लाइफ स्टाइल चेंज करें और कुछ घरेलू नुस्खे अपनाएं, तो आपको hormones की टैबलेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप बिना दवाई के ही ठीक हो जाएंगे। सबसे पहले आप इन बातों पर गौर करिएगा। हेल्दी फूड लें, स्ट्रेस लेवल को नॉर्मल रखें, अच्छी नींद लें, डेली एक्सरसाइज और योगा करें और कुछ घरेलू नुस्खे लेते रहें। इससे आपको दवाई की आवश्यकता नहीं होगी और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अब बात करेंगे घरेलू नुस्खों की। सबसे पहले hypothyroidism में कौन से घरेलू नुस्खे अपनाने चाहिए।
इस बीमारी में रोज़ाना सुबह खाली पेट एक कप लौकी का जूस पिएं और इसके एक घंटे बाद एक गिलास पानी में तीन से चार बूंदे तुलसी की और एक चम्मच एलोवेरा जूस मिलाकर पिएं और एक डेढ़ घंटे तक कुछ नहीं खाएं। ऐसा आपको तीस दिनों तक करना है और इसी के साथ शाम को खाना खाने से दो घंटे पहले दो अंडे उबालकर उन पर एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर और एक चुटकी काला नमक डालकर खाएं। इसके अलावा भी आप नारियल पानी पिएं या फिर नारियल का तेल भी ले सकते हैं। नेक्स्ट है एप्पल साइडर विनेगर। यह हार्मोन को संतुलन करने में मदद करता है और शरीर के वसा को रेगुलेट करने में, शरीर से विषैले पदार्थों को निकालने और पोषक तत्वों के अवशोषण में सहायक है। इसे शहद और पानी में मिलाकर लिया जा सकता है। नेक्स्ट है अदरक का प्रयोग करें। आप अदरक की चाय भी पी सकते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व का सेवन ज़्यादा करें। विटामिन डी जो आपको धूप से मिल जाएगा, इसके सैचिड भी ले सकते हैं। इसका सैचिड का आप दूध से प्रयोग करें। तो ये सभी hypothyroidism में यूज़ होते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.